क्या आप जानते हैं कि यूएसए के फ्लाई रेंच में एक ऐसा कुआँ है जिसके अंदर से 200 डिग्री फ़ारेनहाइट या 93.33 डिग्री सेल्सियस गर्म उबलते हुए पानी का फुहारा निकलता है? हम बात कर रहे हैं फ्लाई गीजर के बारे में। ये यूएसए के नॉर्दर्न नेवाडा में फ्लाई रेंच नाम की जगह पर मौजूद है। ट्वेंटी सेंचुरी में कुछ लोगों ने सिंचाई के लिए यहाँ पर कुआँ खोदना चाहा। उन्होंने ऐसा किया भी, लेकिन एक लिमिट के बाद खुदाई करने पर पानी का एक तेज फुहारा ज़मीन से करीब 12 फीट ऊपर तक आने लगा। ये पानी उबल रहा था, इसको सिंचाई के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते थे और गर्म पानी को छूने के लिए कोई जा भी नहीं सकता था, इसलिए लोगों ने इसे ऐसे ही छोड़ दिया। एक कंपनी ने थोड़ी दूर और खुदाई की, यहाँ से भी गर्म पानी का फुहारा निकलने लगा। जैसे तैसे इसको सील किया गया और कंपनी यहाँ से चली गई, लेकिन कुआँ ठीक से सील नहीं हो पाया था। पानी को जहाँ से भी जगह मिला वहाँ से निकलने लगा। धीरे धीरे कुएँ के चारों तरफ़ कैल्शियम कार्बोनेट इकट्ठा होने लगे, जिस वजह से कुएँ का शेप आज ऐसा हो गया है और कैल्शियम कार्बोनेट के ऊपर थर्मोफिलिक एल्गी के पनपने से इसका रंग ऐसा है।